कि मेरी मम्मी का डेथ हो गया रोड एक्सीडेंट में। शुरू के पाँच क्लास तक मैं सरकारी स्कूल में था, कभी कभी नींद नहीं, मतलब सो नहीं पाता था।
टॉपर झूठ बोलते हैं, अठारह घंटे खुद पढ़ते हैं।
कहीं ना कहीं अपने पैसे को, अपने रिसोर्स को वेस्ट कर रहे हैं। ये देखिए पॉपुलेशन भी बढ़ रहा है और यहाँ दिखा रहा है कि पॉपुलेशन घट भी रहा है इसी साथ साथ। दो जी बिल्कुल पॉसिबल। आपके पास एक एंड्रॉयड फ़ोन होना चाहिए। इतनी कम उम्र में आप एक जिला को कैसे संभालेंगे? बोला, वो कहते हैं कि ठीक है फिर जाइए जिला संभालिए। हमने इंद्र भगवान हो या कोई भी हो, आपको बांध चलाना है तो चलाना है। आप
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और इंस्पायरिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। हमारे साथ आज Nasin Kumar Nishant सर हैं, जो बिहार में बीपीएससी में अब तक के इतिहास में सबसे यंगेस्ट, मतलब 22 साल जो उम्र होती है उस समय उन्होंने बीपीएससी में एसडीएम पोस्ट हासिल किया, जो अब तक इतिहास में ऐसा कभी हुआ नहीं है। तो मैं बहुत आतुर था इनके साथ इंटरव्यू करने के लिए, क्योंकि आप लोग के पास अच्छे से अच्छे इंटरव्यू पहुंचाऊं मेरा कर्तव्य है। तो दिल्ली से चलकर मैं पटना आया और पटना से डेढ़ सौ किलोमीटर दूर सीतामढ़ी में एक छोटा सा गाँव पुपरी नाम का है। और आप लोग देख रहे हैं कि सर गांव में रह के बिल्कुल एकदम टिपिकल तरीके से, एकदम देहाती कह लीजिए एकदम आम भाषा में। तो वहाँ पे पीछे मैं कहा कि सर यहीं पे हम लोग इंटरव्यू करते हैं, क्योंकि ग्रामीण पृष्ठभूमि के जो स्टूडेंट हैं, एस्पिरेंट हैं, जो सुनते हैं, उनको एक बात समझ में आए कि गाँव में क्या क्या होती है। तो सर सबसे पहले सर आपको बहुत बहुत बधाई।
thank you sir, thank you so much.
हाँ, तो सर अब हम बात करते हैं, इंटरव्यू की शुरुआत करते हैं कि सर आप अपने बारे में कुछ बताएं।
सर मेरा नाम Nasin Kumar Nishant है।
जी।
अभी जो चौंसठवीं की परीक्षा हुई है, परीक्षा का जो परिणाम आया है उसमें मेरा एक सौ चालीसवां रैंक आया है और मुझे एसडीएम का पद प्राप्त हुआ है।
जी।
और मैंने अपनी दसवीं की परीक्षा S R D A public school से पास किया था, उसमें मेरे टेन सी जी पी ए भी थे।
हम्म। हम्म।
उसके बाद ट्वेल्थ मैंने वुडबाइन मॉडर्न स्कूल दरभंगा से किया।
ओके।
फिर मैंने B Tech I I T B H U Varanasi से किया। उसके कंप्लीट करने के तुरंत बाद मैंने इसकी तैयारी शुरू कर दी थी।
ओके।
जी
सर इत्तेफाक से आप भी बी एच यू से, मैं भी बी एच यू से हूँ, लेकिन आप आई I T से, मैं आर्ट्स फैकल्टी से हूँ। सर आपको ये कब ख्याल आया कि मुझे सिविल सर्विसेज ज्वाइन करनी है?
सर, ये सोचता था मतलब पहले से भी, लेकिन 2017 की बात है। 2017 में जब 2 फरवरी 2017 को जब प्लेसमेंट फॉर्म आया था हमारा, उस समय जी जी हाँ, वो जब मैं कॉलेज में था तो प्लेसमेंट एक साल पहले से फॉर्म वगैरह आता है, तो उसके प्लेसमेंट के दौरान मैंने फॉर्म भरना शुरू ही किया था।
जी, मैंने बी एच यू में रहने के दौरान। हम्म,
तब मुझे घर से कॉल आया था कि मेरी मम्मी का डेथ हो गया रोड एक्सीडेंट में। तो फिर मैं घर आया, उसके बाद फिर मैंने सोचा कि अब मैं प्लेसमेंट वगैरह नहीं करूँगा। मैंने प्लेसमेंट फॉर्म भी नहीं भरा। उसके बाद मैंने डिसाइड किया था कि मुझे कुछ बड़ा करना होगा और बड़ा करने के लिए यूपीएससी वगैरह करना ही चाहिए। तो फिर वहाँ से मन बनाया था और फाइनली फिर इधर ही मतलब रुख किया। 2018 में जैसे ही कंप्लीट हुआ कॉलेज, फिर मैंने शुरू कर दिए थे इसकी तैयारी।
जी। ओके।
जी
ए, सर आप थोड़ी सी फैमिली बैकग्राउंड के बारे में बताएंगे कि आपके पिताजी क्या करते हैं, फैमिली में कौन कौन है?
जी जी मेरे पापा एक्चुअली वो एडवोकेट हैं, यहीं अंचल है यहाँ उसमें। और मेरी माता टीचर थी जो अब नहीं रहीं, तो यही है।
जी जी।
और मेरे भाई लोग जो सबसे बड़े भैया हैं वो आपके चौकीदार हैं ग्रामीण पुलिस में, जाले थाना में। उसके बाद वाले भैया जाले में ही एक आईटीआई है सेमी गवर्नमेंट, उसमें वो प्रिंसिपल हैं। फिर उसके बाद वाले भैया नेट की तैयारी कर रहे हैं ललित मिथिला यूनिवर्सिटी से, उन्होंने एमए किया है ज्योग्राफी से। फिर मैं उसके बाद मैं सबसे छोटा
मतलब मिला जुला के पढ़ाई का एक माहौल घर में हमेशा रहा है।
जी हाँ, पढ़ने वाले मतलब हैं, बाकी सभी लोग उतने ही इच्छुक हैं कि मतलब पढ़ाने वाले भी हैं, सिर्फ पढ़ने वाले नहीं हैं, <laughs> बल्कि उनका ये है कि जी हाँ, काफ़ी ज़्यादा उनकी इच्छा हमेशा से रही है।
मैंने एकेडमी में जुड़े हुए लोग।
चूँकि मैं स्कूल लाइफ से थोड़ा अच्छा था पढ़ने में, एकेडमिक अच्छी थी मेरी, तो वो लोग चाहते थे कि मैं कुछ बड़ा करूँ, मतलब हमेशा से शुरू से ही, और इनकरेज वगैरह सभी करते थे। खासकर जो मेरे एक भैया हैं, नलिन भैया हैं, वो वो बहुत ज़्यादा बचपन से चाहते थे और वो हमेशा सपोर्ट करते थे।
सर ऐसा कंसेप्ट है, एज परसेप्शन है एस्पिरेंट्स में, स्टूडेंट में, कि जो सिविल सर्विसेज क्वालिफाई करते हैं, क्रैक करते हैं, पढ़ने में बहुत मतलब ब्राइट स्टूडेंट होते हैं। तो सर आप पहले कैसे थे स्टूडेंट? मतलब आपने तो सबसे यंगेस्ट का जो तमगा है आपने हासिल किया है कि बाईस साल में अपने एसडीएम बने, Deputy Collector बने। तो सर पहले थोड़ा बता सकते हैं पढ़ाई में आपका मन कब लगा, कैसे क्या, थोड़ी सी पृष्ठभूमि बताइए।
जी एक्चुअली मैं शुरू के पाँच क्लास तक मैं सरकारी स्कूल में था। मम्मी मेरी टीचर थी तो उन्हीं के स्कूल में पढ़ता था। और पाँचवीं के बाद मतलब पाँचवीं तक मैं अच्छा था, तो थोड़ा सब इंग्लिश वगैरह जो थी ना, तो उस समय ट्रांसलेशन वगैरह जो बना लेते थे उनको लोग अच्छा समझते थे, हमको याद है उस समय।
हाँ।
तो ये सब मेरी अच्छी थी, ऑक्सफोर्ड की जो बुक आती थी वो सब काफ़ी जल्दी बना लेता था और अच्छा था उस समय। तो उस वजह से सभी लोग, टीचर लोग मम्मी के स्कूल के, उनको बोलते थे कि आप इसको किसी इंग्लिश मीडियम के स्कूल में एडमिशन करवाइए। तब जा कर के डीएवी में, मतलब यहीं पुपरी में ही डीएवी में उन्होंने एडमिशन करवाया था। एडमिशन टेस्ट में भी मैं फर्स्ट आया था अपने टेस्ट में, और उसके बाद वहाँ पे मेरा एडमिशन हुआ। तब से मतलब इस तरफ हुआ कि चलो ठीक है अब पढ़ना है अच्छे से। पापा मुझे याद है अभी भी कि डीएवी में एडमिशन कराने, चूँकि हम लोग बहुत अमीर नहीं हैं और मिडिल क्लास में भी लो मिडिल क्लास कह सकते हैं कि नीचे के हैं, तो उसमें मतलब हम लोग पापा <laughs> वहाँ ले जा कर के मुझे बोले थे बिल्डिंग दिखा करके डीएवी की कि इतनी बड़ी बिल्डिंग है, हाँ, इससे ऊंचा तुमको कुछ करना है नाम, हाँ, इस बिल्डिंग को देख रहे हो, मतलब इतने ऊंचे बिल्डिंग में हम लोग कभी नहीं पढ़े, हम लोग हमेशा बोरा बिछा करके सरकारी स्कूल में पढ़े हैं, तुम भी पाँचवीं तक पढ़े हो, लेकिन इससे ऊंचा करना अगर तुमको इसमें मौका मिलता है पढ़ने का, बाकी भाई नहीं पढ़ रहे हैं, तुम यहाँ पढ़ रहे हो, तो तुम्हें करना होगा कुछ।
हाँ हाँ।
तो ये उन्होंने बताया था, वहाँ से इंकरेजमेंट शुरू हुआ। फिर मैं उसमें तैयारी भी करने लगा अच्छे से, फिर वहाँ पढ़ता था। दसवीं तक मेरा बहुत अच्छा था, मैं कॉलेज अपने स्कूल में फर्स्ट आता था। फिर दसवीं में ten C G P, C G P हम लोग के टाइम में शुरू हुआ था, तो हम टेन सी जी पी भी था दसवीं में, फिर वैसे ही ट्वेल्थ में अच्छा था।
हाँ हाँ हाँ।
फिर मैंने आई I T जब क्लियर किया तो और ज़्यादा लोगों को लगा कि हाँ ठीक है ये आगे जा सकता है। फिर आई I T अच्छे से क्लियर हुआ। उसके बाद ब्रांच में भी मैं वन ऑफ द टॉपर्स में था, तो वो भी था, इस वजह से ठीक है। बाकी लेकिन पढ़ता ज़रूर था, इतना था कि सिर्फ ये नहीं था कि अच्छा हूँ अगर पहले से पता है तो उसको देख करके छोड़ देता था, ऐसा मैंने कभी नहीं किया। जो मुझे वीक लगता था उस पार्ट में मैं ज़्यादा वर्क करता था, जो मुझे, जो मेरा अच्छा था, जो मेरा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट था और जिसमें मैं अच्छा था पढ़ने में, उसमें मार्क्स ज़्यादा आते थे, उस सब्जेक्ट में ज़्यादा वर्क करता था, उससे ज़्यादा जो वीक था उससे ज़्यादा, क्योंकि उसको कभी साथ नहीं छोड़ना है जो मेरे साथ हमेशा खड़ा रहा है। तो ये मैं हमेशा ध्यान रखता था। तो इन सब बातों को ध्यान रखते हुए मैं आगे बढ़ा हूँ जी।
सर 22 साल के आप सबसे युवा एसडीएम बने हैं। सर आपने मतलब 22 साल में बहुत लोग ये मतलब सोचते हैं कि हम हमें सिविल सर्विसेज करना है, आपने 22 साल में मतलब कि क्रैक ही कर दिया, जो उस समय मैंने मिनिमम क्वालिफिकेशन उम्र की जो होती है 22 साल है। तो सर क्रेडिट किसको देना चाहेंगे, अपने मतलब किसका नाम लेना चाहते हैं, जिसको क्रेडिट देना चाहते हैं?
बाद वही मम्मी का जो डेथ हुआ वो कैटलिस्ट की तरह काम किया ताकि मैं इधर और आगे आ गया। यही है, बाकी परिवार का तो सभी जगह रोल होता है, हम यहाँ भी था और परिवार वाले मदद करते हैं बस जी।
कि कमेंट में बहुत सारे स्टूडेंट लिखते हैं, चाहे स्टूडेंट लिखते हैं, मुझसे भी बहुत सारे मैसेज आते हैं कि टॉपर झूठ बोलते हैं, अठारह घंटे खुद पढ़ते हैं और कहते हैं कि पाँच छः घंटे पढ़ने में एग्ज़ाम निकाला जा सकता है। तो सर एक टाइम टेबल क्या होता है टॉपर का, आपने उससे खुद क्या फॉलो किया था टाइम टेबल, और ऐसे एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए कितना घंटे यदि पढ़ा जाए शिद्दत के साथ तो इस एग्ज़ाम को आसानी से निकाला जा सकता है?
जहाँ तक सर मेरा मानना है कि अगर टारगेट बेस्ड स्टडी हो, टाइम बेस्ड ना हो, जैसे कि मैं हमेशा ऐसे ही पढ़ता था कि मैं पहले से फिक्स कर लेता था कि मुझे कितना पढ़ना है, मतलब टॉपिक्स क्या-क्या पढ़ना है। मैं अगर रात को डिसाइड कर लूँ कि मुझे चार टॉपिक पढ़ना है या पांच टॉपिक पढ़ना है, तो अगले दिन जब तक चार या पांच टॉपिक जो भी मैंने डिसाइड किया वो कंप्लीट ना हो तब तक मैं दूसरा काम नहीं करता था जनरली। बाकी ठीक है, खाना पीना आप खाइए उसके लिए नहीं है, लेकिन इंटरटेनमेंट का जो है वो आप मत कीजिए, वो आप रोक दीजिए कुछ देर के लिए जब तक वो कंप्लीट ना हो। वो आप चार पाँच टॉपिक अगर आपके दस घंटे में कंप्लीट होते हैं तो बढ़िया है, दस घंटे के बाद आपके पास अभी भी बाकी के जो बच गए हैं चौदह घंटे वो आपके पास हैं, तो वो ध्यान रखिए। लेकिन वो आपके चौदह घंटे में कंप्लीट होता है, आपके पास सिर्फ दस ही घंटे फिर बचे हैं। उस दस घंटे में आपको सोना भी है, बाकी दूसरी काम, दूसरा काम भी करना है, ये सब आपको डिसाइड करना होगा। प्लानिंग और मैनेजमेंट जो है वो आपको ध्यान रखना होगा। ऐसा कहीं नहीं है लिखा हुआ कि आपको अठारह घंटे पढ़ने होंगे। अगर आप बीपीएससी या यूपीएससी में टॉप करना चाहते हैं तो ऐसा कहीं भी नहीं लिखा हुआ। लेकिन अगर आप चार घंटे ही पढ़ते हैं, लेकिन चार घंटे में जो टारगेट आपने डिसाइड किया है वो कंप्लीट नहीं होता है, उसके बाद आप मस्ती करते हैं, जो आपका एंटरटेनमेंट का पॉइंट है वो आप करते हैं, तो आप सही कहीं ना कहीं अपने पैसे को, अपने रिसोर्स को वेस्ट कर रहे हैं। ये आपको ध्यान रखना होगा। ये आपको ये क्लियरली मतलब मैं कन्वे करना चाहता हूँ लोगों को कि ये चीज़ आप ध्यान रखें कि जो आपको टाइम मिला है, जो आपको रिसोर्स, टाइम भी एक रिसोर्स है, इस बात को ध्यान रखिएगा। टाइम और जो बुक्स वगैरह जो भी आपको मिला है, इनको आप पूरा प्रॉपर यूज कीजिए, उसको प्रॉपर प्लान करके मैनेज कीजिए। प्लानिंग यही है कि रात को डिसाइड कीजिए और मैनेजमेंट वही है कि उसका आप किस तरह से एक्सिक्यूट करते हैं उसको दिन भर में, तो वो आप कब तक करते हैं। आप अगर मान लीजिए चार घंटे में कर लेते हैं तो आप उसको चार घंटे ही पढ़ के कंप्लीट कीजिए, फिर दूसरा काम कीजिए। लेकिन आप ज़्यादा टाइम लगता है तो फिर वो पहले कीजिए। टाइमिंग एक्चुअली अगर नहीं, वो भी नहीं हो पाता आपसे मान लीजिए, तो पाँच छः घंटे तो मिनिमम पढ़ने ही पड़ेंगे, लेकिन रेगुलर लेकिन रेगुलर।
रेगुलर रेगुलर पढ़ना।
ये नहीं होना चाहिए कि आप आज पढ़ें और कल नहीं पढ़िएगा, दस दिन नहीं पढ़िएगा, ये नहीं होना चाहिए। मैं तो अपने आईआईटी की जब तैयारी कर रहा था कोटा में, तो मैंने अपने भैया की शादी छोड़ी थी, अपने भैया की शादी, हाँ जी, अपने भैया की, अपने सबसे बड़े भैया की शादी छोड़ी थी।
अपने सगे भाई की शादी छोड़।
वो इसलिए क्योंकि वो एक दिन अगर मैं हो जाता तो मेरा लय बिगड़ जाता, वो जो रिदम है उसको नहीं बिगड़ने देना है। और ये इम्पोर्टेंट है सर, एक एक दिन मतलब आपको लगेगा कि ये इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये सब बड़ी तैयारी है और इसमें अगर आप करते हैं तो बड़ी जीत के लिए आप बड़े मैदान में अगर आप जाते हैं तो आपको उस तरह से बड़ी तैयारी भी करके जानी होगी, नहीं तो आप सफल नहीं होंगे। जी
सर, एनसीईआरटी को लेके बहुत कंसेप्ट बना होता है कि एनसीईआरटी पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसमें भी एक चीज़ हो जाती है कि ओल्ड पढ़े कि न्यू पढ़े। ये Mukherjee Nagar में राजेंद्र बड़ा चर्चा का विषय है आ, कि कौन सा पढ़ना है, ओल्ड पढ़ा जाए कि न्यू पढ़ा जाए। सर, एनसीईआरटी पढ़ना कितना इंपॉर्टेंट है और आपकी नज़र में न्यू पढ़ा जाए कि ओल्ड पढ़ा जाए, इस पर क्या कहना है आपका?
जी। एनसीईआरटी में जहाँ तक मेरा मानना है कि एनसीईआरटी, मैं तो हमेशा कहता हूँ, अभी बाकी इंटरव्यू में मैंने बोला है ये चीज़ कि सिर्फ एनसीईआरटी ही पढ़ने से आप क्वालिफाई कर सकते हैं इस एग्जाम को।
हम्म
सिर्फ एनसीईआरटी, मैंने सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ी है।
हम्म
आप यहाँ देख भी सकते हैं जो दो चार किताबें रखी हुई हैं, बहुत सारी किताबें कहीं और कोई भी बुक नहीं है।
मतलब कोई स्टैंडर्ड बुक आप नहीं पढ़ा?
और मैं अभी भी कह रहा हूँ कि कोई भी ज़रूरत नहीं है, एक भी नहीं।
नहीं, लक्ष्मीकांत ये सब स्पेक्ट्रम कोई भी बुक आप नहीं छुआ? ओ
मैं अभी भी कह रहा हूँ एक भी किसी किताब की ज़रूरत नहीं है। बीपीएससी, यूपीएससी, बीपीएससी के लिए मैंने अगर क्वालिफाई किया है तो उसके लिए तो ज़रूरत नहीं पड़ी।
हम्म
बाकी यूपीएससी अगर मैं करूँगा, अभी करूँगा ही, तो उसके लिए मैं, मुझे नहीं पता कि क्या करना पड़ेगा, क्योंकि उसके लिए क्या है कि कॉन्टेक्स्ट जो है ना कि आपको अलग अलग दिशा में जाना पड़ता है, क्योंकि उसमें बहुत सारे डायमेंशन कवर करने हैं, इसलिए हो सकता है कि ज़रूरत पड़ जाए।
हाँ।
लेकिन जहाँ तक कंटेंट की बात है कि जिससे काम चल जाए, जो आपको पूछा जाता है जिस तरह के क्वेश्चन बीपीएससी में, वहाँ आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एनसीईआरटी की आप लक्ष्मीकांत की बात कर रहे हैं कि लक्ष्मीकांत के बारे में लोग बाइबल बोलते हैं उसको, कि सही में बाइबल है, इसमें कोई शक है।
हाँ हाँ Bible of BPSC aspirant.
लेकिन अगर आप डिसाइड कर ले उसको सही से कि अगर आप एनसीईआरटी, आप एनसीईआरटी की दो चार किताबें आपको मैं बता रहा हूँ, अभी भी लोग जो नाम नहीं जानते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क करके है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क करके, एलेवेंथ की एनसीईआरटी है, उसको लोग नहीं पढ़ते, वो लक्ष्मीकांत से अच्छी लिखी हुई किताब है।
हम्म
आप ये सोचिए ना, कॉमन सेंस से बस सोचिएगा तो ये क्लियर हो जाएगा कि एनसीईआरटी के अलावा वो कहीं से भी जो इंडिया में पढ़े होंगे कॉन्स्टिट्यूशन, तो कहाँ से पढ़े होंगे पहली बार?
कहाँ से पढ़ोगे? हाँ हाँ
जो लक्ष्मीकांत सर ने अगर लिखा ही होगा वो किताब, तो वो कहाँ से पढ़ करके लिखे होंगे?
कहाँ से पढ़ोगे?
लक्ष्मी, ऑफकोर्स उन्होंने एनसीईआरटी पढ़ा होगा पहली बार। तो आपको अगर गवर्नमेंट का एग्जाम देना है और गवर्नमेंट को अपना प्रचार करना है तो एनसीईआरटी के अलावा कहाँ से पूछेंगे?
हम्म
पहली बात तो आप एनसीईआरटी पढ़िए, एनसीईआरटी सारे क्वेश्चंस आते हैं, सारे एक एक क्वेश्चन एनसीईआरटी में। इवन आपको लक्ष्मीकांत के अलावा ये क्या बोलते हैं उसके कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क के अलावा एक और किताब है, वो बहुत अच्छी किताब है, इंडियन थॉट्स करके, इंडियन पॉलिटिकल थॉट्स करके है, वो किताब भी बहुत बढ़िया है, वो मेंस में बहुत काम आएगी। जैसे उसमें फेडरलिज्म है वगैरह वगैरह, जैसे इक्वलिटी है, ये सब अलग अलग चैप्टर बना हुआ है। आप सोचिए मेंस में डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं कि इंडिया में फेडरलिज्म कैसे वर्क कर रहा है, कम्युनलिज्म से कैसे अलग कर देगा ये चीज़, ये सब डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं और आप कंसेप्ट जानते हैं तो you will get success of course.
Okay sir, जैसे कि आप, हम इंटरव्यू शूट करने से पहले आपसे बात हो रही थी तो आपने बताया कि आपका जियोग्राफी ऑप्शनल रहा है और इंग्लिश मीडियम का स्टूडेंट रहे।
Ji
आप एक महीने के लिए दिल्ली गए थे, हालांकि इस बात को आप डिनाई कर रहे हैं, उससे आगे चर्चा करेंगे हम। तो सर आपके पास कोई ऐसा जियोग्राफी का, हालांकि मटेरियल तो आपका बहुत लेस मटेरियल मैं देख रहा हूँ, तो सर कोई ऐसा Notes है जो आपने बनाया हो, और Notes बनाना कितना इंपॉर्टेंट है?
जी हाँ, ऑफकोर्स Notes है मेरे पास, और Notes बनाना इम्पोर्टेंट है। अगर आप मान लीजिए कि रिमेंबर नहीं कर पा रहे हैं चीज़ों को, अगर आप याद नहीं कर पाते हैं सही से, अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा है, अगर वो वास्ट है, तो उसको Notes का मतलब ही यही होता है कि उस चीज़ को आप छोटा करके एक जगह लिख लें, ताकि आप रिवीजन जब भी करें तो रिवीजन के टाइम में वो आसानी से आप कर सकें। ये पॉइंट होता है Notes का सिर्फ और सिर्फ। तो उसके लिए आप ध्यान रखें कि Notes बना सकते हैं। लेकिन बाकी ऑप्शनल के अलावा मैंने किसी भी चीज़ का Notes नहीं बनाया, वो मुझे शायद ज़रूरत नहीं पड़ी, मैंने ट्राई नहीं किया उतना। लेकिन मैं एन सी ई आर टी की बुक्स में जो डाउट होते थे उसको मैं वहीं लिख देता था। वो
तो सर एन सी ई आर टी आप कैसे रीड करते हो, थोड़ा दिखाएं।
हाँ हाँ वो मैं दिखा देता हूँ कि एन सी ई आर टी की जैसे ये किताब है, मान लीजिए मेडिएवल इंडिया की बुक है, तो मैंने इसमें, आप इसमें देख लो कि मैंने यहाँ पढ़ा है इसको चोलाज वगैरह के बारे में, चोला एम्पायर के बारे में, यहाँ मैंने बताया है कैसे कैसे। तो मैंने यहाँ तुरंत मैप बना दिया है, जो इस पेज का जितना भी है ना कंटेक्ट, जितना भी कॉन्टेक्स्ट हो सकता है, वो सब मैंने एक पेज, एक छोटा सा एक मैप बनाया है, उस मैप में मैंने सब क्लियर कर दिया। अब ये मुझे है ना, इसको फिर इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, वो मैं सीधा इस मैप को देखूँगा, मुझे क्लियर हो जाएगा कि अच्छा यहाँ पर सिंध है, यहाँ पर गुर्जर प्रतिहारा है, यहाँ पर गंगा गंगाज डायनेस्टी है, चेराज है, पांड्याज है, ये मैं क्लियर कर लूँगा। ये सीधा मैप देखूंगा, मुझे क्लियर है। अब मुझे ये ध्यान आ गया, अब मुझे ये पढ़ना ही नहीं पड़ेगा। ऐसे कर करके मैंने कोशिश किया है कि मैं उसको कवर कर लूँ।
ओके, और सर Notes, कोई Notes तो दिखाइए आप।
ये हाँ जी, मेरे पास Notes भी है। मैं जैसे मैंने ये ज्योग्राफी ऑप्शनल थे तो उसका मैं Notes बनाया था, और पॉपुलेशन का जैसे Notes मान लीजिए डेमोग्राफिक ट्रांजिशन मॉडल है, ठीक है। तो इस सब चीज़ों में खासकर ज्योग्राफी में ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप डायग्राम वगैरह है ना आपका क्लियर होना चाहिए, जैसे ग्राफ वगैरह, जैसे इसमें ग्राफ से मैंने समझाया है कि कैसे क्या क्लियर हो रहा है, कि कैसे बूम पॉपुलेशन बूम हो रहा था शुरुआती दौर में, क्योंकि उस समय मेडिसिन वगैरह कुछ नहीं था, लोगों को पता नहीं था, अवेयरनेस नहीं था कि पॉपुलेशन बढ़ने से क्या होगा, रिसोर्स के बारे में ये आइडिया नहीं था, तो लोग उस समय बस पॉपुलेशन हुआ जा रहा था, बढ़ा ही जा रहा था। फिर वैसे उस समय में लेकिन डेथ भी ज़्यादा हो रहा था, वो दोनों मैंने डायग्राम से कवर कर लिया कि डायग्राम है दोनों चीज़। ये देखिए पॉपुलेशन भी बढ़ रहा है और यहाँ दिखा रहा है कि पॉपुलेशन घट भी रहा है, इसी साथ साथ दोनों एक साथ है, तो वो क्लियरली बढ़ रहा है। और उसके बाद फिर एक समय आएगा बूम होगा, फिर बस्ट होगा, ऐसे कर करके वो क्लियरली है। तो ऐसे समझना है चीज़ों को, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि डायग्राम से क्लियर कर लें। उसका ये फ़ायदा होता है कि वो याद करने में भी आसानी होती है चीज़ों को, और वहाँ लिखने में भी बाद में आसानी होगी आपको, तो ये फ़ायदा है उसका। जी
ए, सर कोचिंग का कितना इंपॉर्टेंस हो जाता है, और आपने कोचिंग अपने से बताया था कोचिंग मैंने कहीं आपने कहीं नहीं किया है, तो सर कोचिंग की नीड होती है कि नहीं होती है?
मेरे तरफ से अगर पूछिएगा कि मैं अगर बताऊं कि कोचिंग की नीड है कि नहीं, तो मैंने किया नहीं है, तो मैं डायरेक्टली कहता हूं कि मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी, तो आपको भी शायद ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। अगर आप देखें तो सही से कि प्रीलिम्स के लिए तो बिल्कुल ही ज़रूरत नहीं है। रही बात मेंस की, तो मेंस में आंसर राइटिंग करनी होती है हम लोगों को कि वो कहीं से भी कर ले, तो आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठा सकते हैं सर। अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को उठाते हैं तो उससे भी आपको आइडिया लगता है कि क्वेश्चन किस प्रकार के पूछे जाते हैं, उसको आप प्रैक्टिस करें, टाइम लिमिट आप बांध लें, यही तो डेडिकेशन है, यही तो आपको करना है, यही तो आपको करना है कि आप घर पे होते हैं तो आप सोचते हैं कि ठीक है कि तीन घंटा का पेपर है, चार घंटा में भी दे देंगे, लेकिन यही तो नहीं करना है। वो तीन घंटा का पेपर आपको एग्जाम लाइक सिचुएशन बना करके घर में भी आपको करना होगा।
यही अगर आप करते हैं रोज़, अगर आप साप्ताहिक तौर पे करें या फिर महीना तौर पे आप टेस्ट दें, वही ये अगर आप कर लेते हैं रोज़, तो of course you will get success. अब सक्सेस मिलना ही मिलना है, लेकिन ये नहीं हो पाता है तो आप एग्जाम में कैसे करोगे? अगर आप यहाँ तीन घंटा में नहीं कर पा रहे हैं तो एग्जाम में आप तीन घंटा में ऑफकोर्स नहीं होगा, वो चीज़ आपको ध्यान रखना होगा। तो इसीलिए घर पे ही वो सिचुएशन बना लें कि एग्जाम लाइक सिचुएशन हो जाए और आप मेहनत करें तो आप कवर कर पाएंगे ये चीज़ है।
सर, जैसा कि बिहार के पृष्ठभूमि में से, ग्रामीण पृष्ठभूमि से मैं कहना चाहता हूँ, बेसिकली जो भी एस्पिरेंट आपको सुन रहे हैं और आप हम लोग जैसे कि बाहर में शूट भी कर रहे हैं कि लोग समझे, एस्पिरेंट समझे कि गांव में रह के निकाला सकता है। और मैंने जैसे वीडियो पहले ही बताया कि मैं दिल्ली से चल के पुपरी गांव में आया हूं आपसे मिलने के लिए कि आपके साथ इंटरव्यू करना है। तो सर, गांव से तैयारी पॉसिबल है कि नहीं?
जी बिल्कुल पॉसिबल। आपके पास एक एंड्रॉयड फ़ोन होना चाहिए।
अच्छा, बस एंड्रॉयड फ़ोन।
<laughs> ये बस ये ज़रूरी है। अब बाकी एन सी ई आर टी की किताबें होनी चाहिए, वो अगर नहीं भी है तो आप एंड्रॉयड फ़ोन में आप डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन चूंकि वो बहुत प्रैक्टिकल बात नहीं है कि आप एंड्रॉयड फ़ोन से ही सब कुछ डाउनलोड करके उसी में पढ़ लें, तो उसके लिए आप एन सी ई आर टी खरीद लें। एन सी ई आर टी बहुत महंगी नहीं है, एन सी ई आर टी बहुत सस्ती किताब है।
हाँ, हाँ।
आप उसको खरीदें और उसको आप अंडरलाइन करके पढ़ें, आप उसका Notes बनाएं एज you wish कि आपको क्या लगता है कि क्या करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उस तरीके से आप पढ़ें। लेकिन एंड्रॉयड फ़ोन होना ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि एन सी ई आर टी में एन सी ई आर टी बुक ही ऐसी बुक है जिसमें आपको समझना पड़ेगा, जिसमें आप है ना रट करके नहीं कुछ कर सकते हैं, उसमें आपको समझना ही पड़ेगा। एक लाइन और दूसरे लाइन के बीच में डिफरेंस होता है, उसी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वही डिफरेंस हम लोगों को निकालना है, वो आप गूगल करके निकाल सकते हैं या फिर यूट्यूब कीजिए, जो भी आप कर सकते हैं वो पॉसिबिलिटी आपके ऊपर है, वो आप कीजिए। तो वो आप करते हैं तो बहुत बढ़िया तरीका से आप एन सी ई आर टी को पढ़ पाएंगे। यही एक तरीका ही एन सी ई आर टी को पढ़ने का, गूगल वगैरह का यूज़ करके। तो ये आप कीजिए तो आप गाँव से क्या मतलब कहीं से भी कर सकते हैं। जी सर।
सर, इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो जानते हैं, मतलब स्टूडेंट जानना चाहते हैं कि टॉपर से क्या क्या इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे, मतलब पूछा तो जाता है बेसिकली वही हॉबीज़ वगैरह, जहाँ तक मुझे पता और क्वेश्चन बहुत होते हैं ऑप्शनल से और तमाम चीज़, तो मैं सारी क्वेश्चन तो यहाँ पर आप रख नहीं सकते, बहुत लंबा वीडियो चूँकि हो जाएगा, तो कुछ यूनिक क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो आपके साथ यूनिक क्वेश्चन क्या था मेंशन कीजिए।
जी हाँ, बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मेरा एक्चुअली उस दिन दस मिनट का इंटरव्यू सिर्फ हुआ था लोगों का, सबका दस मिनट का ही हुआ था उस दिन, लेकिन मेरा चूँकि पता नहीं क्यों मेरा उनतीस मिनट का हुआ था, वो उस दिन का सबसे लंबा इंटरव्यू था।
अच्छा, दस मिनट का इंटरव्यू।
तो उन्होंने एक यूनिक क्वेश्चन था जो मैं भूल नहीं सकता कभी। उन्होंने लास्ट क्वेश्चन मेरे से ये पूछा था कि आपकी उम्र काफ़ी कम है, जब मास्क हटा दिया था मैंने तो मेरी <laughs> मूछें वगैरह ये सब नहीं आई हैं अभी, तो उन्होंने पूछा था कि आपकी उम्र काफ़ी कम है और बाईस वर्ष की ही आप उम्र है, अगर आप मतलब ऐसा मैं मुझे लग रहा है देख कर, तो मैंने बोला जी सर। तो उन्होंने पूछा कि इतनी कम उम्र में आप एक ज़िला को कैसे संभालेंगे? एक ज़िला में लगभग आबादी पैंतीस लाख तीस लाख बिहार में लगभग इतनी होती है, और आप कैसे संभालेंगे और आपको मिलता है ऐसा पोस्ट तो तो ये प्रूफ कीजिए कि आप संभाल पाएंगे ये चीज़। ये जी हाँ, तो उन्होंने मुझे पूछा, तो मैंने बोला उनको कि सर मेरी उम्र कम है तो मुझे सीखने का भी सबसे ज़्यादा मौका मुझे ही मिलेगा और साथ ही साथ मुझे सबसे ज़्यादा सेवा करने का मौका मिलेगा, इसलिए मैं उसको हैंडल कर पाऊँगा।
सर, आपका जवाब क्या था?
तो उन्होंने बोला इससे तो प्रूफ नहीं हुआ। <laughs> तो फिर मैं समझ गया कि वो क्या जानना चाह रहे हैं थोड़ा एग्जैक्टली। तो फिर मैंने उनको बोला कि सर जब मैं दो स्टेज क्लियर करके यहाँ तक पहुँच गया हूँ, जो कि बिहार का सबसे सर्वोच्च लेवल का एक एग्ज़ाम है सिविल सर्विस, उसमें मैं यहाँ दो लेवल स्टेज कर क्रॉस करके पहुँच गया हूँ, तो मैं थर्ड भी कर ही लूँगा सर। अगर मैं थर्ड भी कर लेता हूँ, अगर आपको लगता है कि मैं क्वालिफाई कर सकता हूँ, तो फिर मैं ट्रेनिंग बहुत अच्छे से करूँगा। ट्रेनिंग में मैं गोल्ड मेडलिस्ट बनने का प्रयास करूँगा अगर वो मुझे मौका मिलता है तो, और वो मैं कर लेता हूँ तो सर मैं जिला भी संभाल लूँगा अगर मैं यहाँ तक संभाल लूँगा तो। तो ट्रेनिंग आप अच्छे से दोगे तो सर मैं भी क्लियर कर लूँगा। ये मैंने जैसे ही बोला, वो कहते हैं कि ठीक है फिर जाइए जिला संभालिए, उसके बाद ये इंटरव्यू इज ओवर, ऐसे करके उन्होंने क्लियर किया था। जी सर।
अब लास्ट क्वेश्चन आपसे पूछना चाहता हूँ कि सर आपको तमाम लोग सुनेंगे यूट्यूब पे, तमाम लोग आपको सुनना चाहते भी हैं और सबसे यंग मतलब का आप एस डी एम हुए, Deputy Collector हुए, तो तमाम एस्पिरेंट्स को जो आपसे जूनियर हैं, बहुत लोग तो इसमें सीनियर भी सुनेंगे आपको, जिनकी उम्र पच्चीस छब्बीस साल, आपकी उम्र सिर्फ बाईस साल है, तो सर उनके लिए दो शब्द हैं, उनको क्या मैसेज देना चाहते हैं?
मेरा सर मैसेज क्लियर है कि आप सबसे पहले अगर आप ये समझ लें कि यूपीएससी चाहे बीपीएससी कोई भी एग्ज़ाम जो सिविल सर्विस की होती है वो सागर है। अगर आप इसमें घुसते हैं तो आप पूरी तैयारी के साथ घुसें। आप ये ध्यान रखें कि आप इसमें जा रहे हैं तो आपको करना ही करना है। क्योंकि आप ऐसा समझ लें कि आप अर्जुन हैं और आपने गांडीव उठा लिया है, सामने इंद्र भगवान हो या कोई भी हो, आपको बाण चलाना है तो चलाना है। आपने चूँकि गांडीव उठाया है, गांडीव उठाए हैं तो आपको प्रयास करना होगा उसके लिए, क्योंकि आपने पहले मेहनत की होगी, मन में ठाना है, तभी आप यहाँ तक पहुँचना चाहते हैं। और वो आप चाहते हैं करना तो फिर पूरी लगन के साथ कीजिए। अगर आप टाइम वेस्ट करेंगे तो वो आपका सर वेस्टेज है, वो आपको अभी दिखेगा नहीं जब आप कर रहे हैं, लेकिन वो बाद में दिखता है। तो वो जब रिजल्ट आता है तो सर दिखता है। मुझे मेरे कई मित्र जब लिस्ट में नहीं आए, मुझे बहुत दुख हुआ, और उनको कितना दुख हुआ आप सोच के देखिए, तो वो ख़राब लगता है, वो मेरे साथ तैयारी कर रहे थे। लेकिन इसीलिए आपको कह रहा हूँ कि आप शुरू से प्रयासरत रहें, प्रयास में कभी कमी ना करें। लगन आपके आपके हाथ में है सर। समय चौबीस घंटा टॉपर को भी मिलता है और जो फेलियर है उनको भी मिलता है सर चौबीस घंटा ही, लेकिन वो कितना सदुपयोग करते हैं और वो कितना दुरुपयोग करते हैं, यही खेल है। इसी खेल को समझना है। इस खेल को अगर आप समझ लेते हैं तो सर ज़रूर क्वालिफाई कीजिएगा आप भी। जी सर।
Nasin Kumar Nishant सर, आपको बहुत बहुत शुक्रिया, अपना कीमती समय निकाल कर हमसे बात किया। तो हम पूरा उम्मीद करते हैं और देखने वाले और सोसाइटी के लोग हैं जो आपको जानते हैं, सारे लोगों को उम्मीद है आपसे कि आप बहुत अच्छे नीति निर्माता बने और बड़े समाज के लिए उनके भाग्य विधाता के तौर पे आप काम करें। हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका, फिर से एक बार आपको हार्दिक बधाई।
जी धन्यवाद, धन्यवाद आप सभी को भी। जी।
दोस्तों बहुत ही दूर से मैं चल के आया हूँ सर से बात करने के लिए, तो वीडियो उन हर ग्रामीण लोगों के पास पहुँचनी चाहिए, हर युवाओं के पास पहुँचना चाहिए कि जो कि बाईस साल में तेईस साल में यूपीएससी पीसीएस क्रैक करना चाहते हैं। तो इसको आप जितना हो सके उतना शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे किसी और टॉपर के साथ। ए, दोस्तों हमारे साथ अब Nasin Kumar Nishant सर के पिताजी हैं जो कि पेशे से एडवोकेट हैं। तो इन कितना आह्लादित हैं, मतलब इनको कितना यकीन था, ये थोड़ा सा इनका हम चाहेंगे कि कैसा प्राउड कैसा फील कर रहे हैं। अंकल जी कैसा लग रहा है आपका, आपका बेटा जो है कि बाईस साल की उम्र में, सिर्फ बाईस साल की उम्र में, जो सिर्फ उम्र होती है वहाँ से लोग सोचते हैं, वहाँ वो मिनिमम क्राइटेरिया होता है, उस समय एस डी एम बन गए हैं, तो आपको कैसा फील हो रहा है?
Oh, I am very very happy to knowing this result.
I am I am proud of Mister Nasin Kumar Nishant.
तो आपको यकीन था कि करेंगे?
हाँ, एकदम पहले से ही मैं जानता था कि ये जो कहेगा वही करेगा।
हाँ।
ये पहले से जब बचपना अवस्था इसकी थी तो हम लोग बात करते थे कोई कमीशन की, तो ये कहता था, जब इस इसकी पढ़ाई भी स्टार्ट नहीं हुई थी, कहता था पापा हमको आईएएस बनना है।
अच्छा।
उसी समय बचपना तो उसको साकार किया है।
तो मतलब अभी आईएएस बनना है इनको, अभी यहाँ संतुष्टि नहीं है आपको?
हाँ ये हाँ, हाँ एकदम श्योर, ये एकदम श्योर बनना ही है इसको।
सर भी हालांकि संतुष्ट नहीं है।
हाँ बनना है, बनेगा।
जी जी।
हम्म।
तो एक पेरेंट्स की फीलिंग क्या होती है जो अंकल जी बता रहे हैं आपको ही बहुत लोग सुन रहे हैं अंकल जी, वो मतलब कि आप इनके पिताजी हैं, तो तमाम जो आपके मतलब बेटा बेटी के समान जो होंगे जो आपको सुन रहे होंगे, तो उनके बारे में क्या कहना चाहिए, उनको कैसे आप कुछ कहना चाहते हैं?
मैं यही उन लोगों से कहूँगा कि वो भी एक अपना टारगेट रखे, ढंग से रखे, पढ़ाई लिखाई जो सो करे, ईमानदारी से करे और अच्छा करेगा। और ईमानदारी तो पढ़ाई लिखाई में तो ईमानदारी सबसे अच्छी चीज़ होती है।
जी।
और इन्होंने जो हर कुछ काम किया तो ईमानदारी से किया, कभी जो सो कभी खाने के पीछे कभी नहीं पड़ा, नहीं कभी कपड़ा के पीछे पड़ा, और केवल पढ़ाई लिखाई इसकी मुख्य ये रही।
जी। हाँ। ओके। तो दोस्तों आप भी अपने पेरेंट्स का को प्राउड फील करवाइए और 22-24 साल की उम्र में आप भी आईएएस बनिए, एसडीएम बनिए, डेप्टी एसपी बनिए, आईपीएस बनिए, तो एक दिन आपके ही पेरेंट्स आएंगे इसी तरह और आपके बारे में बहुत प्राउड फील करेंगे।